नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी किसी को अपने वश में करना चाहते हैं तो आज मैं आपको इतना आसान व सरल उपाय बताने वाली हूँ कि जिससे आप किसी को भी बड़ी आसानी से अपने वश में कर सकते हैं। फिर चाहे वो आपका कोई दोस्त हो, प्रेमी हो या फिर कोई भी ऐसा इंसान जिससे आप बेहद मोहब्बत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस उपाय का प्रयोग आपने किसी का बुरा चाहने के लिए बिल्कुल भी नहीं करना है या फिर गलत नीयत के साथ नहीं करना है। सिर्फ सच्चे मन से अपने प्यार को पाने के लिए ही इसे आप इस्तेमाल करें। दोस्तों, मैं आपको एक और बात बता दूं कि ये vashikaran इतना प्रभावशाली है कि इसे बाद में उतारा नहीं जा सकता, तो सोच समझकर ही आप इस विधि को शुरू करिएगा। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं आज की विधि क्या है। तो आज की विधि करने के लिए आपको चाहिए सिर्फ एक पीपल का पत्ता। आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने पीपल का पत्ता लिया हुआ है और ऐसा ही पत्ता आपको लेना है। तो एक पीपल का पत्ता आपको चाहिए और एक लाल पेन, लाल पेन या फिर लाल मार्कर जो है आप ले सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको सुबह जल्दी उठकर स्नान करना है और पीपल का पत्ता ले लेना है और उसके ऊपर अपना नाम, फिर उस व्यक्ति का नाम लिख देना है जिससे आप बेहद मोहब्बत करते हैं और फिर बीच में एक प्लस का निशान भी लगा देना है। अब यहाँ पर फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप राकेश हैं और आप सुमन से जो है प्यार करते हैं और आप उन्हें पाना चाहते हैं, उन्हें अपने वश में करना चाहते हैं, तो मैंने यहाँ पर राकेश का नाम लिखा,
पत्ता दिखा देना लिखने के बाद एक।
हाँ, बीच में एक प्लस का निशान और इसके बाद सुमन का नाम। ये पत्ता आप देख सकते हैं, इस पर दोनों का नाम लिखा है, लिखा है राकेश प्लस सुमन। इसी तरह से आपको अपना नाम और उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं, सम्मोहित करना चाहते हैं। अब आपको इस पत्ते को हाथ में रखकर एक मंत्र का उच्चारण करना है। जैसे कि राकेश और काजल का मंत्र था ओम वशीभूताय नमः। ऐसा ही मंत्र जो है आप जब गुरुजी को कॉल करेंगे तो गुरुजी से आप अपना सिद्ध मंत्र जो है ले सकते हैं। और जो मंत्र आपको बताया गया है, इस मंत्र का जाप आपको पूरे 11 बार अपने मन में करना है, 11 बार इसका उच्चारण करना है और फिर उसके बाद आपने अपनी मुट्ठी खोलकर फूंक मारनी है। और यकीन मानिए दोस्तों, सिर्फ 3 घंटे के अंदर अंदर वो इंसान जिसे आप बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, बेइंतहा प्यार करते हैं, वो आपके वश में हो जाएगा और आपकी सारी बातें मानने लगेगा।
ये विधि करते वक्त आपको एक खास बात का खास ख्याल रखना है कि इस विधि को करते वक्त आपको कोई भी देख ना सके। जैसे ही आप ये कार्य करेंगे वो इंसान आपके वश में होगा और आपसे बात किए बिना रह नहीं पाएगा और आपसे बेइंतहा मोहब्बत करेगा। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि ऐसा ही हो तो आप गुरुजी को कॉल करके अपने नाम के अनुसार, अपनी राशि के अनुसार गुरुजी से अपना सिद्ध मंत्र ले सकते हैं। और आप स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर कॉल करके या व्हाट्सएप करके हमसे अपनी परेशानी का इलाज भी करवा सकते हैं। फिर चाहे वो आपका कारोबार से संबंधित हो, संतान से संबंधित हो या फिर किसी भी और समस्या से संबंधित हो, जो आप पाना चाहते हो आप पा सकते हो। तो जल्द से जल्द स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर हमें कॉल करें, व्हाट्सएप करें और जुड़े रहें हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करने के लिए। जय माता दी।